आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, the marks of 9 students in ascending order of a test are given below with median as 34. The value of k is 12, 16, k, 28, k plus 5, 32, 47, 53, 57. Option क्या है हमारे पास? फर्स्ट ऑप्शन हमारा है 27, सेकेंड ऑप्शन हमारा है 30, थर्ड ऑप्शन हमारा है 29 एंड फोर्थ ऑप्शन हमारा है 32। तो जो हमारे पास गिवन नंबर है, जो हमारे पास 9 स्टूडेंट का नंबर है वो कितना है, तो वो हमारे पास 12 है। उसके बाद क्या है, 16 है। उसके बाद क्या है, तो के है। उसके बाद क्या है, तो उसके बाद 28 है। उसके बाद क्या है, तो इसके बाद हमारे पास है के प्लस फाइव, देन 32 है, देन 47 है, देन 53 है और देन क्या है, 57 है। तो पहले हम क्या करते हैं, पहले हम जो हमारे पास गिवन नंबर होता है उसको क्या करते हैं, असेंडिंग ऑर्डर में हम उसको लिख देते हैं। तो ये तो हमारे पास पहले से ही असेंडिंग ऑर्डर में दिया हुआ है। और उसके बाद क्या काउंट करते हैं कि इसमें कितने नंबर ऑफ टर्म है, तो इसमें है 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो इसमें कितने हैं, तो इसमें जो नंबर ऑफ टर्म है वो है हमारे पास 9 टर्म्स हैं। कितने हैं, तो 9 टर्म्स हैं। तो अगर हमारे पास ऑड नंबर ऑफ टर्म होता है, तो अगर हमारे पास क्या है, ऑड नंबर ऑफ टर्म है, तो जो हमारा मिडल नंबर होगा, इस केस में मिडल नंबर हमारा कौन सा है, तो मिडल नंबर हमारा है के प्लस फाइव है। तो के प्लस फाइव क्या होगा, के प्लस फाइव हमारा Median होगा। तो इस केस में के प्लस फाइव हमारा क्या होगा, तो Median होगा। तो अगर के प्लस फाइव Median है और हमें क्वेश्चन में क्या दिया गया है, हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि जो हमारा Median है इस ये, इन 9 स्टूडेंट का वो क्या है, तो जो Median हमारा है वो हमारा 34 है। तो के plus five is equal to क्या आ गया, 34 आ गया। तो यहाँ से के की क्या वैल्यू आ गई, तो के की वैल्यू आ गई 34 माइनस फाइव, ये हमारे पास आ गया। अगर हम 34 को 34 में से माइनस फाइव करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, तो हमारे पास आएगा 29। दैट मीन्स जो के की वैल्यू हमारे पास आई वो कितनी आई, तो वो हमारे पास 29 आई। और यही क्या होगा, यही हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अब हम आते हैं ऑप्शन पे, तो जो हमारा थर्ड ऑप्शन है वो क्या है, 29 है, और यही क्या होगा, यही हमारा आंसर होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।